देखिए इस क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि लिखा हुआ है कि वर्ष 2000 में आयोजित एक प्रतियोगी परीक्षा में 6 लाख विद्यार्थी शामिल हुए। ठीक है, 40% विद्यार्थियों ने परीक्षा उत्तीर्ण किया, ये भी लिखा हुआ है। कुल विद्यार्थियों में चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत महिलाएं थीं और शेष पुरुष थे। अब पुरुषों के उत्तीर्ण होने के प्रतिशत 50% था, तो महिलाओं का उत्तीर्ण होने का प्रतिशत आपको ज्ञात करना था। वैसे ही आपको इंग्लिश में भी लिखा हुआ है सेम क्वेश्चन। तो इसमें है कि देखिए आपको इस क्वेश्चन को कैसे करना है। इस क्वेश्चन को करने के लिए आप पहले लिखेंगे कि इसमें जो सेकेंड लाइन लिखा हुआ है इसमें कि कुल में चालीस परसेंट महिलाएँ थीं, तो टोटल अगर हंड्रेड परसेंट बच्चा है सब, इसमें चालीस परसेंट फीमेल, मतलब क्या हो जाएगा, ये चालीस परसेंट फीमेल है तो रेस्ट क्या हो जाएगा, साठ परसेंट मेल होगा, ये तो कंफर्म है, इसमें तो कोई डाउट नहीं। अगर सौ तो फीमेल चालीस है तो मेल साठ होगा, ये तो कंफर्म हो गया। उसके बाद लिखा हुआ है कि इसमें टोटल अगर जितना सौ बच्चा है उसमें चालीस परसेंट पास हो रहा है, मतलब चालीस तो बच्चा पास हो रहा है टोटल, टोटल में से चालीस बच्चा पास हो रहा है, जो फर्स्ट लाइन लिखा हुआ है उसमें। हम सौ माने, छः लाख दिया हुआ है, हमको यूज नहीं करना है इसका, हम सौ मान लिए, इसमें चालीस बच्चा बोला है कि चालीस बच्चा पास हो गया, तो हम ऐसा लिख लिए। उसके बाद लिखा है कि चालीस परसेंट महिलाएं थी, तो महिला और पुरुष ये भी निकालिए। उसके बाद बोला है कि पुरुषों के उत्तीर्ण होने का प्रतिशत पचास परसेंट था। अब पुरुष पचास परसेंट उत्तीर्ण हो रहा है तो पुरुष, पुरुष कितना है, मेल, मेल साठ है, साठ में का पचास परसेंट क्या होता है, तीस। साठ का अगर पचास परसेंट निकालने के लिए क्या करते हैं, डायरेक्ट पचास परसेंट का क्या निकालना है, पचास परसेंट बराबर क्या होता है, वन बाई टू, तो टू से डिवाइड कर दिए इसको, तो टू से डिवाइड किए तो क्या हो जाएगा, तीस आ गया। तीस बच्चा मतलब कि मेल, तीस तो मेल पास हो गया। ओवरऑल पास कितना होना है, चालीस, तो तीस तो मेल पास हो गया तो फीमेल कितना हो जाएगा, दस ही पास होगा। अब यही पूछा है कि महिलाओं का उत्तीर्ण प्रतिशत क्या होगा, तो दस महिला पास हो गया, कितना में, चालीस पे, दस महिला पास हुई, कितना, कितना महिला थी, चालीस तो, तो इस पे पास हुई तो यही परसेंट निकालना था, तो यही हंड्रेड कर दीजिएगा तो वन बाई चार कितना होता है, पच्चीस परसेंट, ये पच्चीस परसेंट आपका आंसर सही हो जाएगा। इस तरीका से आपको इसको करना है, ठीक है, थैंक यू।